एनडीए की राष्ट्रपति उम्मीदवार ओडिशा की द्रौपदी मुर्मू ने रायरंगपुर के शिव मंदिर में झाड़ू लगाकर सफाई की और उसके बाद पूजा अर्चना की। इससे पहले उन्होंने रायरंगपुर के ही जगन्नाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। केंद्र सरकार ने आज से केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवानों द्वारा 24 घंटे जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा प्रदान कर दी गई है। ओडिशा में सिंचाई और बिजली विभाग में एक कनिष्ठ सहायक से लेकर बीजेपी के नेतृत्व वाले राजग की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार नामित होने तक का सफर आदिवासी नेता द्रौपदी मुर्मू के लिए बेहद लंबा और मुश्किल सफर रहा है। निर्वाचित होने पर मुर्मू आदिवासी समुदाय से ताल्लुक रखने वाली भारत की पहली राष्ट्रपति होंगी। एसएस हुंडई लखनऊ के एमडी गुंजीत कालरा ने लैंप लाइटिंग के साथ बेंगलुरु 2022 में सबसे बड़े हुंडई नेशनल डीलरशिप सम्मेलन का उद्घाटन किया। शाश ह्युंडई को एक बार फिर भारत के प्लेटिनम ह्युंडई डीलर के रूप में सम्मानित किया गया है। हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड के एमडी अंसू किम, तरुण गर्ग, निदेशक बिक्री और विपणन इस अवसर पर उपस्थित रहे। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा की पत्नी रिंकी भुया शर्मा ने दिल्ली के उप मुख्यमंत्री सिसोदिया के खिलाफ 100 करोड़ रुपए का नागरिक मानहानि का मुकदमा दायर किया। देश में पिछले 24 घंटे में आज सुबह आठ बजे तक कोरोना संक्रमित बारह हजार दो सौ उनचास नए मरीज मिले हैं। वहीं कोरोना से तेरह लोगों की मौत हुई है। जम्मू कश्मीर में कल से हो रही बारिश के कारण जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारी भूस्खलन हुआ है। इस वजह से राजमार्ग को बंद कर दिया गया है। जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग और मुगल रोड पर हुए भूस्खलन के कारण कश्मीर घाटी को जोड़ने वाले सभी मार्ग बंद हो गए हैं। दो दिनों की तेजी और सकारात्मक वैश्विक संकेतों के बावजूद आज शेयर बाजार में गिरावट देखी गई। खुलते ही सेंसेक्स करीब 400 अंक नीचे गिर गया। करीब शून्य दशमलव सात दो प्रतिशत की गिरावट के साथ सेंसेक्स बावन हजार एक सौ चौवन दशमलव चार नौ पर कारोबार कर रहा है। उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से संचालित स्कूलों में फर्जी और कूटरचित अभिलेखों के जरिए शिक्षक नियुक्त होने का सिलसिला थम नहीं रहा है। स्पेशल टास्क फोर्स एसटीएफ ने जांच में पाया है कि परिषदीय विद्यालयों में 228 फर्जी शिक्षक बच्चों को पढ़ा रहे हैं। यह वे अभ्यर्थी हैं जो फर्जी और कूटरचित अभिलेखों के बल पर शिक्षक की नौकरी पाने में सफल हुए हैं। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की सरकार को लेकर सस्पेंस लगातार बरकरार है। बागी नेता एकनाथ शिंदे ने दावा किया है कि उनके साथ चालीस विधायक हैं। इस बीच ठाकरे ने आज अपनी कैबिनेट की बैठक बुलाई है।